नमस्कार मित्रों, आज दिनांक 21 अप्रैल 2020। मित्रों, परीक्षा से संबंधित जो परीक्षाएँ हाल ही में आयोजित होने वाली हैं उसको लेकर के उच्च शिक्षा विभाग द्वारा एक समिति बनाई गई थी, जिसमें जो कि अभी जो 14 तारीख का लॉकडाउन था उसके पश्चात ये 15 तारीख को समिति गठित की गई थी, जिसमें समिति ने आगामी जो परीक्षाएं आयोजित होने वाली हैं, जो कि तीन तारीख को लॉकडाउन ख़त्म हो रहा है, उसके पश्चात क्या निर्णय लेना है उसके संदर्भ में जो परीक्षाएं आयोजित होने वाली हैं उनके लिए कुछ नोटिफिकेशन है, कुछ जानकारियां हैं जो आप लोगों से मैं शेयर कर रहा हूं। आइए देखते हैं क्या है। ये रहा मित्रों वो नोटिफिकेशन, जो कि तीन पाँच दो हज़ार बीस अर्थात तीन मई के पश्चात विश्वविद्यालयीन परीक्षा प्रवेश प्रक्रिया संपन्न कराने के संदर्भ में कर, जो निम्नानुसार कार्रवाई किए जाने का जो निर्णय लिया गया है, यह निर्णय किसी भी कक्षा में बिना परीक्षा के सामान्य पदोन्नति नहीं दी जाएगी। इसमें एक निर्णय लिया गया मित्रों। मैं पिछले वीडियो में भी बताया था मित्रों, परंतु कुछ छात्र जो है इसमें आपत्ति कर रहे थे कि जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। तो जनरल प्रमोशन दिया तो जाएगा, लेकिन जनरल प्रमोशन का मतलब ये नहीं है कि आपकी परीक्षा नहीं आयोजित होगी। जनरल प्रमोशन का मतलब ये है कि आपको बिना परीक्षा के अगला सेमेस्टर या अगले ईयर में आपको प्रवेश सीधा दे दिया जाएगा, लेकिन वो परीक्षा कंडक्ट कराने के लिए एक समिति गठित की जाएगी जो कि उचित समय देख करके, तो चूंकि इस समय आप लोग जान ही रहे हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर के दिक्कत हो रही है, तो जब भी ये स्थिति नॉर्मल होगी उस बीच में वो समिति परीक्षा आपकी आयोजित करवाएगी और आपको जो ये सेमेस्टर है और जो ये ईयर है इसकी परीक्षा आपको हर हाल में देनी है। तो ये मन ये बात अपने मन से निकाल दें कि आपको जो जनरल प्रमोशन है उसमें परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी, परीक्षा देनी पड़ेगी। तो आइए देखते हैं मित्रों क्या है वो बिंदु जिन पर ये निर्णय लिया गया है। सबसे पहले तो स्नातक अंतिम वर्ष तथा स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर, मतलब जो ग्रेजुएशन लास्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और जो पोस्ट ग्रेजुएशन के फोर्थ ईयर, मतलब जो जिनका लास्ट सेमेस्टर है, उनकी परीक्षाओं का संचालन लॉकडाउन समाप्त होते ही तो तत्काल अनुक्रम में तत्काल बिना किसी अंतराल के किया जाएगा। मतलब जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनका जो एग्जामिनेशन है वो बिना किसी गैप के होने वाला है मित्रों, मतलब आपको पेपर में गैप मिलने वाला नहीं है। तो ये बात मैंने पिछले वीडियो में भी बताई थी कि आप लोग परीक्षा की फुल तैयारी पर रहें, परीक्षा का टाइम टेबल कभी भी आ सकता है आपका। अगर तीन तारीख को लॉकडाउन बढ़ता है तो उसके बाद जो भी स्थिति होगी जल्द से जल्द ये निर्णय लिया जाएगा आपका जो विश्वविद्यालय। अच्छा, चूंकि ये जो जानकारी मैं दे रहा हूँ मित्रों, ये मध्य प्रदेश के अंदर स्थित जितने भी विश्वविद्यालय हैं, चाहे वो रानी दुर्गावती हो, चाहे बरकतुल्ला या अवधेश प्रताप सिंह, जो भी विश्वविद्यालय हैं, सभी के छात्र छात्राओं के लिए ये इन्फॉर्मेशन है जो कि उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश द्वारा ये जारी किया गया है। तो दूसरा पॉइंट इसमें है मित्रों, जो स्नातक अंतिम वर्ष तथा स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर, मतलब फिर वही स्थिति यहाँ पर है कि जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन अंतिम ईयर के जो विद्यार्थी हैं उनका मूल्यांकन परीक्षा संचालन के साथ साथ आरंभ किया जाकर परीक्षा परिणाम यथाशीघ्र घोषित किए जाएंगे। मतलब उनका पेपर जैसे ही चालू होता है, एक पेपर होता है, दूसरे पेपर को देते हैं, पहले पेपर की कार्रवाई जो चेकिंग की है कॉपी की उनकी, वो तत्काल चालू कर दी जाएगी। तो उनकी परीक्षा खत्म होते होते लगभग लगभग मतलब मान के चलिए कि आपकी कॉपियाँ भी चेक होना चालू हो जाएंगी और यथाशीघ्र जो है उनके परीक्षा परिणाम भी आ जाएंगे। यथाशीघ्र से अभिप्राय ये है मतलब कि 10 से 15 दिन के अंदर आपका रिजल्ट भी आपको जारी कर दिया जाएगा, ताकि आप अगले सत्र में या अगले जिस भी स्ट्रीम में आप एडमिशन लें वो जल्द से जल्द वो प्रोसेस में आप शामिल हो सके। इसलिए फाइनल ईयर के स्टूडेंटों को सबसे पहले वरीयता दी जा रही है। अच्छा, उसके बाद जिन विश्वविद्यालयों में प्रायोगिक परीक्षा शेष है, प्रोजेक्ट कार्य के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा। तो जिनका अभी प्रैक्टिकल भी शेष है तो जो उनका जो प्रोजेक्ट है उसके आधार पर ही उनको वो नंबर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे मित्रों। तो ये एक छोटी सी जानकारी है परीक्षा की रणनीति को लेकर के जो शिक्षा विभाग ने लिया है एक समिति के द्वारा मित्रों। अब कुछ चीज़ें हैं, अंडरस्टैंडिंग रहती हैं, आपको अपने विवेक पर भी काम लेना है कि आगे की जो लॉकडाउन है उसके आगे क्या निर्णय जो सरकारें हैं वो लेती हैं। तो ये परीक्षा की रणनीति है मित्रों, इसलिए परीक्षा की तैयारी आप करते ही थोड़ी सी भी नॉर्मल होगी परीक्षा लेने के लिए विश्वविद्यालय या शिक्षा विभाग ये एक्शन लेता है तो तत्काल ये परीक्षाएं होंगी। तो सबसे पहले फाइनल ईयर के स्टूडेंटों की होगी और उसके बाद पश्चात जनरल प्रमोशन दिया भी जाता है तो भी आपको बीच में कभी भी स्थिति सही होने पर परीक्षा आपकी कंडक्ट करा ली जाएगी। तो ये एक जानकारी है मित्रों जो आप लोगों से मैंने शेयर की। धन्यवाद, नमस्कार।